इस संसार के अंदर तीन सत्ताएँ हैं। एक सत है, दूसरी सच्चित है और एक सच्चिदानंद है। सत, सच्चित और सच्चिदानंद। आप इस विषय को ऐसे समझ सकते हैं, इस दुनिया में तीन अनादि पदार्थ हैं। अनादि का मतलब आप सभी जानते होंगे। अनादि का मतलब जिनका कभी प्रारंभ नहीं हुआ, जो कभी पैदा नहीं हुए। सामान्य सिद्धांत ये है कि दुनिया में हर चीज़ पैदा हुई है, कोई काम अपने आप नहीं होता, सबका निमित्त कुछ ना कुछ होता ही है। लेकिन ये भी सच्चाई है कि इस दुनिया में तीन ऐसी चीज़ें हैं जो कभी बनी नहीं है, जिनको कहते हैं अनादि। और जो चीज़ कभी बनी नहीं उसका कभी विनाश भी नहीं होता, ये भी सिद्धांत है। वेद इसको कहता है त्रैतवाद, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं ट्रिनिटी, तीन तत्व, अनादि तत्व। उसमें पहला तत्व तो है सत, दूसरा है सच्चित और तीसरा है सच्चिदानंद। सत, सच्चित और सच्चिदानंद। हमको अपनी आँखों से, इन इंद्रियों के माध्यम से जो कुछ भी हम देख पा रहे हैं, यंत्रों के द्वारा जितना भी कुछ हम पकड़ पा रहे हैं, कैच कर पा रहे हैं, वो सब कुछ सत के अंदर आता है। एक पदार्थ ऐसा भी है जो सच्चित है, जिसके अंदर दो गुण हैं, वो सत भी है और चित भी है, जो हमारे शरीर के अंदर विद्यमान है, जिसको आप कहते हैं आत्मा। सच्चित यानी आत्मा और सत यानी प्रकृति। और जो तीसरा तत्व है वो सच्चिदानंद। हमारे शरीरों के साथ साथ, हमारे शरीरों के साथ इस आत्मा का अपने कर्मों के आधार पर जो मिलान करता है, किस किस शरीर में किस आत्मा को कहाँ किस स्थिति में भेजना है, ये पूरा मैनेजमेंट जिसके हाथ में होता है उस तत्व को कहते हैं सच्चिदानंद। तो तीन चीजें हैं, एक सत है, एक सच्चित है और एक सच्चिदानंद है। बात समझ में आ रही है आप लोगों के? सच्चित का मतलब क्या है बोलो? है? पीछे वाले बताएँगे जो पीछे बैठे हैं। सच्चित मतलब आत्मा। ठीक है, आप बात को समझ रहे हैं। अब इस बात को आप समझने का प्रयास करें, क्योंकि आज उपासना विषय मुझे बोलने के लिए मिला है, तो उससे संबंधित बात मैं आपके बीच में रखूँगा। सच्चित यानी आत्मा हम स्वयं चलने वाले हैं। हमारे सामने दो रास्ते हैं, हम दो राह पर खड़े हुए हैं, एक रास्ता इधर जाता है, एक रास्ता इधर जाता है। या उपनिषद की भाषा में मैं कहूं तो एक श्रेय मार्ग है और एक प्रेय मार्ग है। एक भौतिकवाद है, दूसरा अध्यात्मवाद है। चलने वाले हम स्वयं हैं। अब प्रश्न यह खड़ा हुआ है कि हमको किस रास्ते पर चलना चाहिए, सत्य के रास्ते पर चलें या सच्चिदानंद के रास्ते पर चलें? सच्चित तो हम स्वयं है ही। किस रास्ते पर चलना हमारे लिए उपयोगी सिद्ध होगा और किस रास्ते पर चलना हमारे लिए घाटे का काम होगा, ये प्रश्न है। किस रास्ते पर चलना चाहिए हमको, वैसे बोलिए आप लोग। है जी, सत के रास्ते पर या सच्चिदानंद के रास्ते पर? सत और सच्चिदानंद समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? सत्य यानी भौतिकवाद, सच्चिदानंद यानी आध्यात्मिकवाद, ठीक है ना? तो हमको किस रास्ते पर चलना चाहिए? सच्चिदानंद। अब माता जी बोल रही है सच्चिदानंद के रास्ते पर चलना चाहिए। बात समझ में आ गई आपके? लेकिन दुनिया के अधिकतम प्रतिशत लोग कौन से रास्ते पर चलते हैं? सत्य के रास्ते पर चलते हैं। प्रकृतिवादी लोग हैं, भौतिकवादी लोग हैं। सच्चिदानंद के रास्ते पर तो कोई कोई बिरला ही चलता है। कहने को हम सभी कहते हैं कि हमारा लक्ष्य तो ईश्वर है, हम ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन ये केवल बात ऊपर ऊपर तक है, नीचे नहीं है बिल्कुल। नीचे तो हम सभी एक ही रास्ते पर चलना चाहते हैं जो रास्ता सत का है, प्रकृतिवादी भौतिकवाद के रास्ते पर। कहते हैं कि राजा थे, राजा ने तपस्या की बहुत लंबे समय तक गुरुओं के सन्निधि में बैठ करके उनको ईश्वर का साक्षात्कार हुआ। उन्होंने घोषणा कर दी कि मैंने भगवत तत्व को जान लिया। मंत्री बड़े समझदार विद्वान थे, उन्होंने कहा कि महाराज ये तो बड़ा सौभाग्य है, अरे एक ऐसा तत्व जिसको जानने के लिए हम धरती पर आते हैं, आपने उसको जान लिया, अब आपके लिए जानना बचा ही क्या है। इसलिए जब योगी समाधि में बैठता है तो क्या कहता है कि जो पाना था सो पा लिया, अब पाना रहा ना शेष, जो जानना था सो जान लिया, अब जानना बचाना शेष। दुनिया में एक ही ऐसी चीज है जिसको जानने के बाद दुनिया की कोई चीज जानने के लिए कुछ आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं बचता, कुछ जानने के लिए शेष रहता नहीं है, बस एक चीज को जान लो। इसलिए हमारे पुराने लोग कहते थे एक है साध है सब सद है और सब साध है सब जाए, एक को पकड़ लो। तो मंत्री ने कहा कि आपने तो उस परम तत्व को जान ही लिया है, एक बार हम पर भी कृपा करो, आप हमारे राजा हैं, राजा पिता के तुल्य होता है, हमको भी भगवान के दर्शन कराओ। राजा ने कहा मंत्री पर मैं दर्शन तो करा दूँगा, लेकिन वस्तुतः संसार के लोगों की स्थिति यह है कि लोग ईश्वर ईश्वर की बात बात करते हैं ऊपर से, भगवान को कोई जानना नहीं चाहता, कोई देखना ही नहीं चाहता। मंत्री ने कहा कैसी बात करते हो आप, अरे दुनिया तो भगवान की भक्ति के लिए न जाने कहां कहां जाती है, और आप यदि एक ऐसा अवसर उनको देंगे जीवन में कि भगवान के दर्शन करने के यदि किसी को अवसर मिले तो कितने लोग आएँगे। मान लीजिए आपके इस करनाल शहर के अंदर ये घोषणा कर दी जाए कि एक सज्जन ऐसे हैं जो भगवान का दर्शन कराते हैं, तो कितने लोग पहुंचेंगे वहां पर? बहुत बड़ी तादाद में लोग पहुंचेंगे। मंत्री ने राजा को समझाया, राजा ने कहा ठीक है, यदि आप नहीं मानते तो एक समय निर्धारित कर लो, स्थान निर्धारित कर लो, वहां पर हम बैठ करके भगवान का दर्शन लोगों को कराएँगे। समय निर्धारित हुआ, पूरे राज्य के अंदर घोषणा कर दी गई कि उस दिन उस स्थान पर जाकर के राजा लोगों को भगवान के दर्शन कराएँगे।
समय जैसे नजदीक आया, आज भगवान के दर्शन लोगों को कराने थे, राजा को सुबह से लोगों को पहुंचना था, जंगल के अंदर बहुत बड़ा ग्राउंड की व्यवस्था की गई। लेकिन राजा ने रात के समय में जो रास्ता जंगल के लिए जाता था, उस रास्ते के दोनों तरफ सोना चांदी हीरे जवाहरात मणिक माणिक आदि बहुमूल्य जो है ना आभूषणों के ढेर के ढेर लगवा दिए और खुली छूट, कोई जितना चाहे उतना लेकर के जा सकता है, कोई रोक टोक नहीं किसी के लिए। अब लोग सुबह सुबह घर से निकले किसके लिए? बोलो, भगवान जी के दर्शन करने के लिए। लेकिन जब लोगों ने देखा कि यहां तो चारों तरफ ढेर लगे पड़े हैं, तो लोग भगवान जी के दर्शन करने जाएंगे? लोग आए, अपनी जेबों में भरना शुरू किया, कुर्ते की झोली में भरना शुरू किया, सीधे घर पहुंच के दौड़ करके बच्चों को बुला के लाए, बोरा लाए, कट्टा लाए, बोरी लाए और भर भर करके लोग खींचा खींच माल को लगे हुए हैं। दोपहर हो गई, राजा ने मंत्री से कहा, मंत्रीवर कुछ लोग तो आए नहीं, देखो तो सही क्या हुआ, कहां लोग रह गए। मंत्री ने जाकर के देखा तो ऐसे ऐसे लोग जिनकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है, हाथ में लाठी है, झुक करके चल रहे हैं, शमशान भूमि जिनका इंतजार कर रही है वो लोग भी बोरी में माल भर करके और खींच करके ले जा रहे हैं, पसीनम पसीन हो रहे हैं। मंत्री ने देखा, मंत्री हैरान हो गए। जाकर के सारी स्थिति राजा को बताई। राजा ने कहा, क्या लगता है कुछ लोग आएंगे? मंत्री कहते हैं, प्रभु मुझको तो नहीं लगता लोग आएंगे, अभी तो आधा खजाना शेष बचा हुआ है। वस्तुतः संसार के लोगों की स्थिति भी यही है। क्या हम वस्तुतः भगवान को चाहते हैं? हम जब भगवान की भक्ति में बैठते हैं तो चाहते क्या, आप ये सोचिए, मंदिर में जाने वाला व्यक्ति क्या भगवान को प्राप्त करने के लिए मंदिर में जा रहा है आज? दुनिया का सबसे बड़ा भिखारी व्यक्ति रोड पर भीख मांगता है और दुनिया का अमीर व्यक्ति मंदिर के अंदर भीख मांगता है। दोनों भिखारी हैं, अंतर इतना है कि एक मंदिर के बाहर एक मंदिर के अंदर है। हम भगवान का भजन भी केवल इसलिए करते हैं कि हमारा कारोबार, घर परिवार, व्यापार ठीक ठाक चलता रहे, अपना काम ठीक ठाक चलता रहे, इसलिए भगवान का भजन करते हैं। भगवान का भजन हम इसलिए नहीं करते कि प्रभु जी आप हमको मिल जाओ, ऐसा कोई नहीं चाहता। और जिस दिन हम इस बात को चाहने लग जाएंगे दिल से, उस दिन भगवान भी हमसे दूर नहीं होंगे, भगवान के दर्शन भी हमको हो जाएंगे। अभी हमने चाहा ही नहीं, अभी तो हम दुनिया को चाह रहे हैं। दुनिया को हमने इतना बहुमूल्य चीज समझ लिया है, दुनियादारी को, इसी के लिए पूरा जीवन हम लोग लगा रहे हैं, पूरा जीवन। आश्चर्य की बात है। हमारी स्थिति ऐसी होगी जैसे कोई व्यक्ति भ्रम से पीतल को सोना समझ ले तो क्या करेगा वो? पीतल के साथ सोना वर्त सोने के समान व्यवहार करेगा। और कोई सोने को पीतल समझ ले और कोई पीतल को सोना समझ ले भ्रम के कारण ये दुनिया कैसी है? ये पीतल है। और हमने क्या समझ लिया? इसको सोना समझ लिया है। और भगवान क्या है? सोना है, स्वर्ण तत्व, उसको क्या समझ लिया? पीतल, बेकार की चीज़। अज्ञानता के कारण पीतल को सोना समझ करके उसके पीछे भाग रहे हैं हम। और सोने से हम मुँह मोड़ चुके हैं। उस भगवत तत्व को हम जानना ही नहीं चाहते। तो आज हम ये चिंतन करेंगे कि हम एक ऐसे रास्ते पर खड़े हैं, हमारे सामने से दो रास्ते जाते हैं, किस रास्ते पर चलना हमको बेनिफिट रहेगा। सोचिएगा, मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप मेरी हाँ में हाँ मिलाते चले जाओ, अपनी बुद्धि से सभी सोचें। देखो, इस संसार के रास्ते में यदि चलने में कुछ प्राप्ति होती तो आज तक आप सारे के सारे सबका जीवन पूर्ण हो गया होता, सारे के सारे लोग तृप्त हो गए होते, हो गए होते नहीं हो गए होते। भाई केवल आज से थोड़ा हमको जन्म मिला है, अनादि है, हमने कहा ना अनादि तत्व, जीवात्मा, पता नहीं कब से कब से हम भटक रहे हैं। भिन्न भिन्न प्रकार की योनियों में गए, भिन्न भिन्न प्रकार के आहारों का हमने सेवन किया। उपनिषद के ऋषि कहते हैं, आहारो विविधा भुक्त्वा पीत्वा नाना विधास्तना, अनेक प्रकार की माताओं का स्तनपान किया। जिस योनि में गए उस प्रकार की माता का स्तनपान किया। जिस योनि में भगवान ने जिसका जैसा आहार निर्धारित किया उस योनि में जाकर के वैसे आहारों का हमने भोगा। अब तक हम भटक रहे हैं। अगर इस संसार के रास्ते पर चलने में सुख मिलता होता तो अब तक दुनिया सुखी हो गई होती। सामान्य व्यक्ति यही सोचता है, जो निर्धन व्यक्ति है वो समझता है मैं थोड़ी सी मेहनत कर लूं, परिश्रम कर लूं, धन आ जाए तो मैं सुखी हो जाऊंगा। लेकिन गोस्वामी तुलसीदास जी ने बहुत अच्छी बात कही, धनहीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी। क्योंकि धनवान समझता है कि मेरे पास तो धन कम है, राजा के पास में ज्यादा है, वो ज्यादा सुखी होगा। धनहीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी, और राजा कहे चक्रवर्ती सुखी, चक्रवर्ती कहे सुख इंद्र को भारी। इंद्र कहे हैं ब्रह्मा सुखी, और ब्रह्मा कहे सुख विष्णु को भारी। तुलसीदास विचार कहे प्रभु भक्ति बिना सब लोग दुखारी। नानक देव जी ने भी एक सार निकाल करके दिया, नानक दुखिया सब संसार और सोई सुखिया जिन नाम आधार। जो नाम से जुड़ गए, जिन्होंने अपने जीवन में भगवत तत्व को स्थान दिया है, वो लोग जीवन में अपने जीवन को सफल और सार्थक कर गए। उपनिषद के ऋषि भी यही कह रहे हैं, यह चेद वेदी दत्त सत्यमस्ति। अगर इस मनुष्य देह को प्राप्त करके हमने थोड़ा सा उसको जान लिया तो समझ लेना जीवन सफल। और यदि इस दुनियादारी के ही चक्कर में पड़े रह गए और भगवत तत्व की तरफ थोड़ा सा भी ना बढ़ पाए तो जीवन निरर्थक गया। ध्यान देना, जीवन पूरा की पूरा बेकार है।
आज हम ये चिंतन करेंगे कि हम दुनिया में चाहते क्या है। परमात्मा को क्यों नहीं चाहते, दुनियादारी को क्यों चाह रहे हैं हम? क्यों जी? अच्छा एक बात बताओ, हम इस धरती पर चाहते क्या है? हमारा लक्ष्य क्या है? क्या लक्ष्य है हमारा? हम लोग चाहते क्या? चलो लक्ष्य की बात छोड़ दो और सरल बातों में बात, और सरल नीचे उतर करके आते हैं, सामान्य भाषा में बात करते हैं। हम सभी का लक्ष्य क्या है? हम दुनिया में चाहते क्या है? सुख चाहते हैं। सभी लोग इस बात से सहमत हैं? क्यों जी? कोई दुनिया में दुख भी चाहता है या सारे सारे लोग सुखी चाहते हैं? अच्छा एक बात और बताओ, हम इस संसार में सुख चाहते हैं या दुख से बचना चाहते हैं? क्या चाहते हैं? सोच समझ करके उत्तर देना। ये आर्य समाज का कार्यक्रम है, ये कोई ऐसी कथा भागवत नहीं है जो राधे राधे बोलो चले आएँगे बिहारी और ताली बजाओ हो गया काम। यहाँ तो बुद्धि को खोल करके बैठे हो तो यहाँ से कुछ लेकर के जाओगे। सोचिए, आप संसार में सुख चाहते हैं या दुख से बचना चाहते हैं? क्या चाहते हैं? है जी? यही तो भ्रम है, बहुत बड़ा भ्रम है। हम तक, हम लोग आज तक इस संसार में सुख ही ढूंढते रहे और इसमें सुख है नहीं, मिलेगा कहां से आपको? जिस दिन हम ये बात हमारी बुद्धि में आ जाएगी कि जिस चीज को हम संसार में ढूंढ रहे हैं वो संसार में है नहीं, आपका रास्ता बदल जाएगा। अच्छा, यदि संसार में सुख होता तो आज तक कोई व्यक्ति सुखी आपको मिलता नहीं मिलता? बोलो। महर्षि दयानंद, राजकुमार सिद्धार्थ, महाराजा भर्तृहरि, जिन संसार के पदार्थों को हम प्राप्त करने के लिए पूरा जीवन लगा देते हैं, इन लोगों ने इनमें ठोकर मार करके और आगे चले गए। अगर इस धन दौलत में, राजपाट में सुख होता तो शायद राजकुमार सिद्धार्थ जी भूल नहीं करते। महर्षि दयानंद भी सामान्य परिवार के बच्चे नहीं थे, बड़े ठाट बाट थे। और महाराजा भर्तृहरि तो पूरी राजधानी में ठोकर मार करके चले गए। ध्यान रखना, अगर इस संसार में आप सुख खोजते रहोगे तो ये आपकी दिशा ही गलत जा रही है, आपका जीवन गलत दिशा में जा रहा है। अगर इस संसार में सुख होता तो मुक्ति की कामना क्यों करते? क्यों जी बोलो? मुक्ति हम किस लिए चाहते हैं? भाई दुखों से बचने के लिए तो मुक्ति चाहते हैं आप लोग। ऋषि दयानंद क्या कहते हैं? मुक्ति का मतलब मुक्त होना, किससे? दुखों से मुक्त होना, दुखों से छूटना। अगर इस संसार में सुख होता तो हम मुक्ति की कामना नहीं करते। और हमारी पूरी ऋषि परंपरा, सारे उपनिषद, सारे दर्शन एक ही बात कहते हैं उपनिषद के ऋषि इस बात को कह रहे हैं, यदा चर्म वदाकाशम वेष्टि शंति मानवा, तदा देवम अविद्याय दुखास्यांतो भविष्यति। जिस दिन संसार के लोग इस आकाश को गठरी में बांधने में सक्षम हो जाएँगे, आकाश का मतलब समझ रहे हो ना, ये खाली स्थान, तो क्या आकाश को हम बाँध सकते हैं? आकाश बंध ही नहीं सकता। ऋषि कहते हैं, जिस दिन इस संसार के लोग इस आकाश को गठरी में बांधने में सक्षम हो जाएँगे, तदा देवम अविद्याय, उस दिन बिना परमात्मा को जाने भी दुखों से व्यक्ति बच सकता है। ये नहीं कहा कि सुखी हो सकता है, वहाँ पर भी दुखने, दुखों से बचने की बात कही गई। अगर हम दुखों से बचना चाहते हैं तो एक ही उपाय, वस्तुतः संसार में हम सुख नहीं चाहते, हम सभी दुखों से परेशान हैं, हम दुखों से बचना चाहते हैं। आप संसार में अपने घर परिवार में जो भी सुख सुविधाओं का भोग कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो? सुख के लिए कर रहे हो क्या? सुख के लिए नहीं है, दुखों से बचने के लिए। प्राय हमको ऐसा लगता है कि स्वामी जी अंतर क्या है, इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। मैं आपके सामने माइक में बोल रहा हूँ, अगर माइक में बोलने में मुझे सुख मिलता होता है जी, तो यहाँ पर अगर कम लोगों की उपस्थिति होती तब भी मैं माइक की व्यवस्था करता, क्योंकि माइक में बोलने में सुख मिलेगा। और चार लोग मेरे सामने हैं तो क्या मैं माइक की व्यवस्था करूँगा, माइक में बोलूँगा? क्यों जी क्यों? लोग ज़्यादा हैं इसलिए मुझको ज़्यादा लाउडली बोलना पड़ेगा, लाउडली बोलने में मुझे दुख होगा, इसलिए यंत्र की व्यवस्था की गई है। आपने यहाँ पर पंखा लगाया हुआ है, किस लिए? सुख के लिए नहीं, दुख से बचने के लिए। हाँ, अगर जैसा मौसम आप चाहते हैं वैसा मौसम यथावत बना रहे तो आप पंखा लगाओगे क्या? क्यों जी? अगर पंखे में सुख है तो पंखा फिर भी लगाओ, क्यों नहीं लगाते? आपने घर में एसी लगाया है तो एसी दुख से बचने के लिए है। आप जैसा टेम्परेचर चाहते हैं वैसा नहीं मिलता, आप परेशान हो जाते हैं, इसलिए आपने एसी लगाया है। <clears throat> यदि टेम्परेचर यथावत बना रहे जैसा आप चाहते हैं तो क्या कोई घर में एसी लगाएगा? अगर एसी में सुख होता तो फिर भी लगाओ, क्यों जी डॉक्टर साहब, कोई लगाएगा? अच्छा, और सरल तरीके से इस बात को समझिए। मान लीजिए हमारे आनंद सिंह जी बैठे हैं, केंद्रीय सभा के प्रधान हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, सारे समाज के भी प्रधान हैं। करनाल के लोगों ने एक योजना बनाई कि भाई हम जो समाज सेवी लोग हैं, समाज की सेवा में लगे हुए हैं, हम इनका सम्मान करेंगे। और अब की बार का पुरस्कार प्रोफेसर साहब के नाम। आपके पास में लोग आए, कमेटी के लोग, और आपसे निवेदन किया, डॉक्टर साहब आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हम आपका सम्मान करना चाहते हैं। <clears throat> डॉक्टर साहब ने कहा कि भैया कोई बात नहीं, मुझे सम्मान की आवश्यकता नहीं है, बस मैं अपना काम कर रहा हूँ, धन्यवाद आप लोग मुझको, आ, मेरे काम को आप प्राथमिकता देते हैं इसलिए आपका धन्यवाद, बस मुझे सम्मान की आवश्यकता नहीं है। लेकिन लोगों ने बड़ा आग्रह किया कि नहीं नहीं डॉक्टर साहब, हम तो करेंगे ही आपका सम्मान, बहुत भव्य सम्मान आपका होगा। तो डॉक्टर साहब ने कहा ठीक है भैया, आप करेंगे तो कर देना।
लेकिन अगले क्षण एक बात और कह दी लोगों ने कि डॉक्टर साहब आपका सम्मान तो हम करेंगे, बहुत भव्य आलीशान सम्मान होगा, ऐसा सम्मान होगा कि लोगों की आँख फटी रह जाएँगी देख करके, लेकिन अगले क्षण आपका भयंकर अपमान भी होगा, वो भी अपमान भी आपको सहना पड़ेगा। तो डॉक्टर साहब कहेंगे भैया अपना सम्मान अपने पास रखो, मैं नहीं जाता। क्या जाएँगे? यानी व्यक्ति दुख से बचना चाहता है। हमारे जीवन का लक्ष्य भी दुखों से मुक्ति है, दुखों से बचना है। हम सभी सुख नहीं चाहते, हम केवल दुख से बच जाएँ, इसके लिए हम पूरा जीवन लगा रहे हैं। इस बात को समझिए आप। अच्छा, दुखों से मुक्ति का उपाय क्या है? हम सभी दुख नहीं चाहते, एक चीज समझ लो। आज उपासना विषय हमको दिया गया, उपासना का मतलब क्या होता है? उप यानी समीप, आसन यानी बैठना, जाना। जो चीज हम दुनिया में चाहते हैं, हम दुनिया में दुखों से बचना चाहते हैं, और दुखों से बचने का यदि कहीं आपको जरिया मिल सकता है, कोई उपाय मिल सकता है, तो केवल परमात्मा की भक्ति में मिल सकता है, उपासना। क्योंकि आप जिसकी भी उपासना करते हैं उसके पास जो कुछ होता है वो आपको मिलेगा। उपासना का लाभ ही यही होता है। ऋषि दयानंद कहते हैं जैसे शीत से आतुर व्यक्ति अग्नि की उपासना करे, किसी को सर्दी लग रही है और वो अग्नि के पास में चला गया तो क्या मिलेगा उसको? अग्नि के पास में जो है वही चीज मिलेगी। अग्नि के पास में क्या है? प्रकाश है। अग्नि के पास में गर्मी है, उष्णता है। तो अग्नि के पास में है वो चीज उसको ऑटोमेटिक मिलेगी। ऐसा नहीं कि अग्नि के पास में जाकर के वो हाथ जोड़ करके उससे प्रार्थना करे कि हे अग्नि देवता आप मुझको प्रकाश दे दो, आप मुझको गर्मी दे दो। उसको, उसको हाथ जोड़ करके कुछ मांगने की आवश्यकता नहीं है। ये उपासना का फल है। जैसे आपने उपासना की तत्काल वो चीज आपको मिलेगी। आप गर्मी से परेशान हैं, आपने जल की उपासना कर ली तो क्या मिलेगा? जल के पास जो है वो चीज आपको मिलेगी। आप अभी जून जुलाई का महीना है, गर्मी में परेशान रोड से जा रहे हैं, पसीने में परेशान हैं आप, रोड के साथ एक पेड़ खड़ा हुआ, आपने पेड़ की उपासना कर ली तो क्या मिलेगा आपको? छाया मिलेगी। भाई पेड़ के पास में जो वो चीज आपको मिलेगी। उसी प्रकार से जब आप परमात्मा की उपासना करोगे तो क्या मिलेगा? परमात्मा के नहीं नहीं, सुख के चक्कर मत पड़ो, ये सुख बड़ी घातक चीज है। परमात्मा की उपासना करोगे तो क्या मिलेगा? जो परमात्मा के पास में होगा वो चीज आपको मिलेगी। और परमात्मा के पास में क्या है? सुख है या आनंद है? बोलो। ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप ऋषि दयानंद ने पहले ही नाम में सारी गुत्थी को सुलझा दिया। ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप, आपको क्या चाहिए? सुख नहीं चाहिए, आपको आनंद चाहिए। अच्छा, ये आनंद क्या चीज है? हम सुख और आनंद को एक ही चीज समझते हैं। बोले महाराज शब्दों का ही तो फर्क है, सुख का हो या आनंद का हो, लेकिन एक चीज नहीं है, बड़ी भिन्नता है इन दोनों चीजों में।
संसार में जितने भी शब्द हैं, उन शब्दों का कोई ना कोई विलोम शब्द ज़रूर होता है। जैसे दिन का विलोम क्या है? रात है। है ना? तो रात के बाद दिन आएगा, पक्की बात है। दुख का विलोम क्या है? सुख है। धूप का विलोम क्या है? छाया है। ये जितने भी विलोम शब्द हैं, क्रमशः बदलते हैं। एक जैसी स्थिति नहीं रहेगी। आपके जीवन में दुख है तो कभी सुख भी आएगा और सुख है तो कभी दुख भी आएगा, पक्की बात है। लेकिन एक चीज़ ऐसी है दुनिया में, एक शब्द ऐसा जिसका कोई विलोम नहीं है, वो शब्द है आनंद। और ये आनंद एक बार जीवन में आ गया तो फिर जाने वाला नहीं है, बदलेगा ही नहीं। और ये आनंद है क्या चीज़? बड़ी गजब की चीज़ है ये। आनंद में कुछ मिलना नहीं है। आप ये सोचो भाई आनंद आ गया, आनंद आ गया, अरे आनंद में आया क्या ये तो सोचो। कोई चीज़ आपको मिली है क्या? मिलना कुछ नहीं है। मान लीजिए, एक मैं आपको और मोटा उदाहरण देता हूँ। एक व्यक्ति धूप में जा रहा है, उसके सिर पर बोझ है, ठीक है, उसके सिर पर बोझ है, गठरी रखी हुई है, पसीने में परेशान है और उसको पेड़ मिला। उस पेड़ के नीचे एक व्यक्ति पहले से बैठा हुआ है और इस व्यक्ति ने परेशान है, गर्मी में, सिर पर बोझ है, इसने जैसे ही उस पेड़ के नीचे बैठा और इसने अपनी गठरी नीचे डाल दी और एकदम बोला मजा आ गया। बोला ना उसने, मजा आ गया। तो इसको कुछ मिला है या इसका कुछ छूटा है? इसके पास कुछ आया है या इसका कुछ गया है? क्यों जी? गया है ना, मिला तो कुछ नहीं है ना भाई। इसका कुछ गया है, मिला इसको कुछ नहीं है, इसका दुख छूटा है, इसकी गठरी गई है, मिला कुछ नहीं है। अगर मिलने में कि कुछ चीज मिलने वाली होती, उस पेड़ के नीचे आकर के कोई चीज मिलने वाली होती, तो जो इसको आनंद की अनुभूति आज हुई है, वो जो पेड़ के साथ पहले से बैठा उसको भी वो चीज मिलनी चाहिए। लेकिन वो तो सामान्य है, वो तो नहीं कहता बड़ा आनंद आ गया, ये कहता बड़ा आनंद आ गया। इसको मिला क्या? इसको मिला कुछ नहीं, इसका छूटा है, इसका दुख छूटा है। तो संसार में हम भी सुख नहीं चाहते, हम इन दुखों से ही बचना चाहते हैं। हमारा दुख हट गया और आनंद आ गया जीवन में। आनंद बड़ी अद्भुत चीज है। आनंद का मतलब होता है स्वरूप अवस्था। आनंद में कुछ मिलता नहीं है। स्वरूप अवस्था, हम अपने स्वरूप को प्राप्त हो जाएँ, यही आनंद की अवस्था है। उदाहरण के लिए, जैसे मेरा ये हाथ है, कितना लंबा होगा जी बोलो? क्यों जी? अरे पढ़े लिखे लोग हैं आप सभी। मैं आपसे प्रश्न पूछूँ तो आप जवाब दिया करो, क्योंकि आध्यात्मिक विषय यदि मैं ही बोलता रहूँगा तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, आप लोगों को नींद आने लग जाएगी। कुछ माता बहनों तो अभी भी झटका ले रही हैं।
मैं पहले ऐसे ही बोलता था, धुआंधार बोलता चला जाता था, मैं देखता था आधे लोग सो जाया करते थे। मैंने कहा तो बड़ी समस्या, हम इतनी मेहनत करके बोलते हैं और ये लोगों को कुछ मिल ही नहीं रहा है। एक जगह हम कार्यक्रम में गए, हम बोलते चले गए, एक सेठ जी बैठे सामने ही और थोड़ी सी हमारी कथा प्रारंभ हुई, सेठ जी की लटक झटक शुरू हो गई। हमने कहा, सेठ जी सो रहे हो? सेठ जी बोले, नहीं तो। सेठ जी एकदम जगह बोले, नहीं तो। और हमने कहा, देखो सेठ जी सो तो रहे हैं और हमको ही झूठा साबित कर देते हैं। थोड़ी सी फिर कथा आगे हुई, थोड़ी देर बाद सेठ जी की लटक झटक फिर शुरू हुई। हमने कहा, सेठ जी सो रहे हो? बोले, नहीं तो। मैंने कहा मामला बड़ा विचित्र है, अब की बार हम देखेंगे। <clears throat> अब की बार जैसी कार्यक्रम आगे गया, थोड़ी देर बाद सेठ जी की तो आदत थी सोने की, सब लोगों की आदत होती है प्राय। सेठ जी ने जैसे झटके लेने शुरू किए, हमने कहा, सेठ जी जाग रहे हो? सेठ जी बोले, नहीं तो। मैंने कहा, बस यही तो कहलवाना चाहते थे। तब से हमने पैटर्न चेंज कर दिया। बोले, अब खुद नहीं बोलेंगे, लोगों से भी कुछ बुलवाएँगे, कुछ पूछेंगे, जिससे आपकी जागरूकता बनी रहेगी, है ना। आपको नींद नहीं आएगी, आलस्य नहीं आएगा, आपको प्रमाद नहीं आएगा। इसलिए मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं। इसलिए मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, हाथ की कितनी लंबाई होगी जी बोलो? ढाई फीट होगी। अच्छा, इसमें वजन कितना होगा? पांच छह किलो तो होगा ही भाई, इतना लंबा तगड़ा हाथ है, पांच छह किलो इसमें वजन होगा। चलो पांच किलो मान लेते हैं हम, पांच किलो वजन इधर और पांच किलो वजन इधर में दस किलो वजन लटकाए घूम रहा हूं, मुझे वजन लग रहा है क्या? क्यों जी? कोई वजन नहीं लग रहा। और यदि मैं पांच किलो का थैला लटका लूं तो वजन लगेगा। वजन इसमें भी है पांच किलो, लेकिन आपको वजन की कोई अनुभूति नहीं हो रही है। अगर आपके हाथ में फोड़ा हो जाए, बोलो फिर वजन की अनुभूति होगी या नहीं होगी? फिर आपको पता चलेगा, अरे इस हाथ में इतना वजन उठ भी नहीं रहा है, आप पर हाथ नहीं उठाया जाएगा। यह विकृति पैदा हो गई। जब विकृति पैदा हुई तो आपको वजन लगने लगा। और जब विकृति की अवस्था नहीं है, आप अपने स्वरूप में है, तो आपको आभास ही नहीं है कि मेरे पास में हाथ है। बात समझ में आ रही है आपको? तो जो फोड़ा होने से पूर्व की स्थिति है, आनंद की स्थिति है। आनंद यानी स्वरूप अवस्था। जैसे हम सभी के पास में सिर है, है ना, कोई बिना सिर का थोड़ा, सबके पास में सिर है। लेकिन क्या आपको अनुभव होता है कि मेरे पास भी सिर है? कोई अनुभव नहीं है। और यदि इसमें दर्द हो जाए तो सबको पता चलेगा, भाई ये सिर कितना भारी हो रहा है, सिर का पता चला नहीं चला आपको? तो दर्द से पहली जो अवस्था थी आपको भान ही नहीं, वो आनंद की अवस्था है। ऋषि लोग यही कहते हैं, जब योगी समाधिस्थ हो जाता है, इस आत्मा का संबंध अलग कर लेता है प्राकृतिक तत्वों से, सूक्ष्म शरीर से अलग कर देता है, तो उसको कुछ भी आभास नहीं होता। बड़ी विचित्र बात है ये। इसलिए आप लोगों ने देखा कि संसार में जितने भी ऋषि महर्षि आए, महापुरुष आए, देखो याद रखना, संसार में जन्म लेना ही दुख का कारण है, पक्की बात है ये।
जिस व्यक्ति ने संसार में जन्म ले लिया, उसके जीवन में दुख आएँगे ही पक्की बात है। क्योंकि ऋषि कहते हैं, दुख जन्म प्रवृत्ति दोष मिथ्या जाननम उत्तर उत्तरपाय तरंतरापाय अपवर्ग न्याय दर्शन का सूत्र है। जन्म लेना दुख का कारण। हम और आप तो हैं किस खेत की मूली? हम तो बहुत मामूली हैं, लेकिन बड़े बड़े लोगों को देखो, क्या भगवान राम के जीवन में दुख नहीं आए? बोलो, आए या नहीं आए? कितने दुख आए? एक व्यक्ति बड़ा दुखी था और वो भगवान राम के पास में पहुँच गया अपनी फरियाद लेकर के। हाथ जोड़ कहने लगा, दुख दूर करो सुख धाम, और मैं भी कब सुख से रहा यूँ बोले श्री राम। भगवान राम ने कहा, पागल, अपने दुखों को लेके घूम रहा है। भैया हमारा बंद क्यों कर दिया है क्यों जी? अब दुख मिल रहा नहीं मिल रहा? ये हमने दुख से बचने के लिए चलाया था। अच्छा बात को सुनो। तो आपको आवाज़ कम सुनाई दे रही है क्या? इसकी वजह से। अच्छा आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है, स्पष्ट नहीं आ रही? सबको आवाज़ आ रही है। सुनिए बात को। चाहे भगवान राम हो, चाहे श्याम हो, जिसने भी धरती पर जन्म लिया, सबके जीवन में दुख आए। अच्छा भगवान कृष्ण के जीवन में कितने दुख आए, इतना दुख तो किसी के जीवन में नहीं हो सकता। वो पैदा कहाँ हुए? जेल के अंदर पैदा हुए। और पूरा जीवन राक्षसों से संघर्ष करते करते निकल गया। लेकिन फिर भी कृष्ण बांसुरी जीवन भर बजाते रहे। अच्छा महर्षि दयानंद के जीवन में क्या दुख कम आए? जिसने भी धरती पर जन्म लिया, दुख उसके जीवन में आएँगे ही पक्की बात है। लेकिन दो बात होती हैं, दुख आना और दुखी होना दोनों में अंतर होता है। सामान्य व्यक्ति के जीवन में जब दुख आते हैं तो व्यक्ति दुखी होता है, सामान्य व्यक्ति। यह नियम सर्वथा लागू नहीं होता। सामान्य व्यक्ति जीवन में दुख आने पर दुखी होगा ही पक्की बात है। लेकिन जो भजनानंदी होते हैं, जो अध्यात्म के रास्ते पर चलते हैं, जो परमात्मा से जुड़ जाते हैं, उनके जीवन में दुख आने पर वो कभी दुखी नहीं होते। ऋषि दयानंद भी तो यही कहते हैं कि ईश्वर का भक्त अपने जीवन में पहाड़ के समान दुख आने पर भी विचलित नहीं होता है। पहाड़ के समान दुख को भी राई के समान समझता है। राई का दाना देखा है ना, कितना छोटा होता है। और जो कम भक्त होता है, उसके जीवन में राई के समान दुख आ जाए तो वो उसको पहाड़ बना देता है। रोने लग जाते हैं लोग, परेशान होते हैं, सुसाइड करते हैं। ऋषि दयानंद कहते हैं, क्या ये भक्ति का फल कम है? कितना बड़ा फल आपको प्राप्त हो रहा है। और जीवन में हम दुखों से ही बचना चाहते हैं और दुखों से बचने का एक कवच है। ईश्वर भक्ति, उपासना, दुखों से बचने का कवच है। आप रास्ते में जा रहे हैं, सारे रास्ते में कांटे बिछे हुए हैं और आप नंगे पैर हैं, कैसे रास्ता पर पहुँच पाओगे आप? मंजिल तक कैसे पहुँच पाओगे? चल पाओगे क्या रास्ते में?
आपको गुजरना उसी रास्ते से है और पूरे रास्ते पर कांटे बिछे हुए हैं, आप नंगे पैर हैं तो क्या आप चल पाओगे? क्या करोगे? या तो कांटा हटा लो या परित्राण पहन लो, जूते पहन लो। अगर आपने जूते पहन लिए तो कितने भी कांटे पड़े हो, आपके जूते मजबूत हैं तो आपको कांटे की परवाह नहीं, आप आराम से चलते चले जाओगे, आगे बढ़ जाओगे। उसी प्रकार से प्रभु भक्ति उपासना एक ऐसा मजबूत कवच है, जब इस कवच को हम धारण कर लेते हैं तो फिर संसार के दुखों से हम व्यथित नहीं होते, परेशान नहीं होते, क्योंकि व्यक्ति अपने स्वरूप में लौट आता है। आत्मा का स्वरूप क्या है? एक गुरुजी उपदेश दे रहे थे अपने शिष्यों को कि भगवान का भजन करने से यह होता है कि आत्मिक बल इतना बढ़ता है, मजबूती इतनी मिल जाती है कि व्यक्ति दुख को दुखी नहीं समझता, बड़े बड़े दुखों को ऐसे सहन कर जाता है उसको पता ही नहीं चलता। शिष्य ने कहा, गुरु ऐसा तो नहीं हो सकता, दुख तो दुखी है। भाई दुख तो किसी के जीवन में आए, चाहे भक्त के जीवन में आए, चाहे कम भक्त के जीवन में आए, वो तो परेशान करेगा ही। गुरु जी ने कहा, बेटा ये सामान्य नियम है, सामान्य लोगों के जीवन में दुख आता है तो लोग परेशान होते हैं, लेकिन जो भगवान के भक्त होते हैं, जो उपासक लोग होते हैं, उनके जीवन में दुख आने पर वो दुखी नहीं होते, उन दुखों को सह जाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता। बोले ऐसा तो नहीं हो सकता, आप समझाओ, उदाहरण दो। गुरुजी बोले ठीक है, उदाहरण देते। गुरुजी नीचे बैठे थे, पास में ईंट पड़ी थी, ईंट। गुरुजी ने कहा बेटा इस ईंट को उठाओ। शिष्य ने ईंट उठाई, बोले गुरुदेव अब क्या करना? बोले ऊपर छत पर चले जाओ। वो विद्यार्थी ईंट को लेकर के छत पर चला गया। गुरुजी नीचे बैठे हैं। शिष्य ने पूछा, गुरुदेव अब क्या आदेश है, क्या करना है मुझको? गुरुजी कहते हैं बेटा इस ईंट को मेरे सिर पर फेंक के मार दे ऊपर से। बच्चे को हंसी आई और कहने लगा, गुरुजी दिमाग ठीक है या कुछ बोल्ट ढीला हो गया, कोई स्क्रू ढीला तो नहीं हो गया आपका? बोले नहीं नहीं सब कुछ ठीक है। बोले फिर आप ऐसी बात कैसे कर रहे हो? अरे मैं कर रहा हूं तो तू, मैं तुझको आदेश दे रहा हूं, तू फेंक के मारना मेरे सिर पर, तुझे क्या दिक्कत है? बोले नहीं गुरुजी इसको नहीं मार सकता। क्यों नहीं मार सकता? अरे कैसी बात करते हो, आपकी मौत हो जाएगी, सिर फट जाएगा, ऐसा काम मैं नहीं कर सकता। बोले अच्छा तो बेटा फिर नीचे आ जा। गुरुजी ने कहा तू इतना परेशान था, इस ईंट को मैं नहीं मार सकता, सिर फट जाएगा, आप इसको सह नहीं सकते हो, इसमें जरा तोल तो सही, वजन कितना है इसमें? शिष्य ने तोला तो कहता गुरुजी ढाई किलो वजन है इसमें तो। अच्छा तो बेटा एक काम कर, ये कमरे के अंदर रुई पड़ी है, रुई एक ढाई किलो की गठरी रुई, एक गठरी के अंदर ढाई किलो रुई रख ले, बोरी के अंदर भर ले रुई। उस बच्चे ने तोल करके ढाई किलो रुई एक बोरी के अंदर भर ली। बोले क्या करना है? बोले छत पर जाओ। छत पर चला गया। बोले गुरुदेव अब क्या आदेश है? बोले इस रुई को मेरे सिर पर मार फेंक करके।
बच्चा हंसा, कहता, गुरुजी, इसको तो फेंक के मार सकता हूँ। गुरुजी बोले, बेवकूफ़, इसमें भी ढाई किलो वज़न और ईंट में भी ढाई किलो वज़न। ईंट तो तेरे पर फेंक करके नहीं मारेगी, इसको तू फेंक करके कैसे मार सकता है? विद्यार्थी कहता है, गुरुजी, इसको आप सह जाओगे, मुझे पूरा विश्वास है, ये आपकी हानि नहीं कर पाएगी, लेकिन ईंट को आप नहीं सह पाते। ऋषि यही कहते हैं, जो भगवान का भक्त होता है, उसके जीवन में जब दुख आते हैं तो दुखों को ऐसे ही सह जाता है, जैसे आप रूई को सह जाते हो। दुख उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाते, बहुत हल्के से लेता है। ऋषि दयानंद के जीवन को आप देखिए, अंतिम समय चल रहा है। अजमेर आप कभी जाइए भिनाय कोठी, वो हम हम सभी आर्य लोगों का एक तीर्थ स्थल है, कभी जाइएगा देखने। ऋषि को जहर दिया गया और ऋषि के हर एक रोमकूप से जहर फूट फूट करके बाहर निकल रहा है। पूरे शरीर पर फपोले छाले पड़े हुए हैं। खून की उल्टियाँ हुई हैं, खून के दस्त हुए हैं। और ऋषि दयानंद बिल्कुल मस्त बैठे हुए हैं। ये बात आपको कहने में साधारण लग रही होगी, लेकिन ये यथार्थ हुआ है ऐसा। पत्र पत्रिकाओं में छप गया कि स्वामी दयानंद जी का जीवन अब ज़्यादा लंबा चलने वाला नहीं है, क्योंकि उनके साथ ये दुर्घटना घटित हो गई। तो ये खबर पूरे देश में फैल गई। पंजाब के अंदर स्वामी दयानंद जी का पंजाब हरियाणा, ये तो क्षेत्र रहा, पहले तो हरियाणा भी पंजाब के अंदर आया करता था। तो लोग बड़े प्रभावित थे। एक नौजवान जो बड़ा बुद्धिमान, ज़बरदस्त प्रतिभा संपन्न नौजवान, वो आर्य समाज के सिद्धांतों से इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ, इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ, वो कहता था, भाई एक बार मैं स्वामी दयानंद के दर्शन करना चाहता हूँ जीवन के अंदर। बड़ा बुद्धिमान नौजवान था, बड़ा पढ़ा लिखा था, लेकिन नास्तिक था, ईश्वर को नहीं मानता था। नाम क्या था? गुरुदत्त विद्यार्थी। जब खबर पंजाब तक पहुँची तो वहाँ से आर्य समाजियों का जत्था अजमेर जा रहा था स्वामी दयानंद जी की सेवा में उनके दर्शन करने के लिए। लोगों ने कहा, गुरुदत्त, तुम कहते थे कि स्वामी दयानंद के दर्शन मुझे कराना, अब यदि तुम्हारी इच्छा है तो हमारे साथ चल सकते हो, बाद में फिर कभी दर्शन नहीं कर पाओगे, स्वामी जी दुनिया से जाएँगे अब। गुरुदत्त ने देर नहीं की, तत्काल आर्य समाजियों के जत्थे के साथ में गुरुदत्त अजमेर के लिए प्रस्थान करते हैं। गुरुदत्त बिल्कुल नास्तिक, घोर नास्तिक व्यक्ति। और जब गुरुदत्त विद्यार्थी ने स्वामी दयानंद जी को उस तखत के अंदर प्रसन्न मुद्रा में बैठे हुए देखा, आप सोचिए, आप कल्पना नहीं कर सकते कि इस भयंकर स्थिति में हमारे सिर पर, हमारे शरीर पर थोड़ा सा एक फुंसी हो जाए, फोड़ा तो बहुत दूर की बात है, तो हमको बुखार आ जाता, हम चारपाई पकड़ लेते हैं। लेकिन ऋषि दयानंद जी का जीवन लगभग सत्तर लेखकों ने लिखा है, सभी इस बात को लिख रहे हैं। पूरे शरीर पर फपोले पड़े हुए हैं, ऐसा कोई स्थान नहीं जहाँ पर फपोले ना हो। और ऋषि दयानंद आराम से प्रसन्न मुद्रा में बैठे हुए तखत पर, भगवान के भजन में लीन है। जब ये दृश्य गुरुदत्त ने जीवन में पहली बार देखा तो इस दृश्य को देखने मात्र से गुरुदत्त अचंभित हो उठे। बोले, क्या ऐसा भी संभव है? हम सोच भी नहीं सकते कि ऐसा भी हो सकता है। ये तो मैं आज अपनी आँखों से देख रहा हूँ। ये आदमी है या पत्थर, इसको कुछ अनुभव ही नहीं हो रहा है।
शाम का समय हुआ, स्वामी जी ने भक्तों से पूछा, आज कौन सा वार है, कौन सी तिथि है? भक्तों ने कहा, आज अमावस्या है और मंगलवार है और आज के दिन दीपावली भी है। स्वामी जी बोले, ठीक है, नापित को बुलाओ। नापित कहते हैं संस्कृत में नाई को। लोगों ने कहा, महाराज क्या कराओगे? कहते हैं क्षौर कर्म कराएँगे, मुंडन कराएँगे। लोगों ने कहा, मुंडन? अरे पूरे सिर पर फपोले पड़े हुए हैं महाराज, और आप मुंडन की बात कर रहे हो, मुंडन कैसे संभव है? स्वामी जी मुस्कुराने बोले, नहीं तुम बुला के लाओ। नाई आया अपना उस्तरा लेकर के, और जैसे ही स्वामी दयानंद जी को देखा नाई ने बैठे हुए, स्वामी जी कहते हैं, भैया मेरे बाल बना दो, दाढ़ी मूछ सिर के बाल बना दो। नाई ने हाथ जोड़ दिया, महाराज आप कैसी बात कर रहे हो, मेरे अंदर इतनी हिम्मत कहाँ कि मैं आपके बाल बना पाऊँ? क्यों? अरे फपोले सारे कटेंगे, खून बहेगा, मवाद निकलेगी शरीर से, मैं नहीं बना सकता। स्वामी जी कहते हैं तो फिर तू परेशान क्यों है, ये फपोले फूटेंगे तो मेरे तो फूटेंगे भाई, तू अपना काम कर, तू क्यों परेशान होता है? स्वामी जी ने उसको हिम्मत दी, लेकिन अब स्वामी जी का आदेश, उस व्यक्ति ने अपना काम शुरू किया। खाल कट रही है, खून बह रहा है, मवाद निकल रहा है, लेकिन स्वामी जी आराम से प्रसन्न मुद्रा में बैठे हुए हैं। गुरुदत्त विद्यार्थी सारा दृश्य देख रहे हैं, अचंभित हैं, भाई ये हो क्या रहा है, मैं मुझको विश्वास नहीं हो रहा कि ऐसा भी हो सकता है, ये कोई मामूली व्यक्ति नहीं है, ये इसके पास शक्ति कहाँ से आ रही है ये। आखिर जब सब कुछ मुंडन आदि हो गया, स्वामी जी ने स्नान किया, अपने सिर को पहुँचा और स्वामी जी अपनी समाधि में बैठे, भगवान से वार्तालाप शुरू होती है। स्वामी जी कहते हैं, मेरे सामने से सब कुछ खाली कर दो, मेरे सामने कोई नहीं रहे, बस मेरे सामने मेरा प्यारा प्रभु होना चाहिए, बस दुनियादारी पीछे हट जाए सभी। गुरुदत्त विद्यार्थी देख रहे थे, उस भिनाय कोठी में आप जाएँगे तो पीछे खिड़की है, प्रतिभा संपन्न देखता है कि आगे क्या होता है, तो तत्काल गुरुदत्त निकल करके खिड़की के पीछे चले गए। और भी सारे आर्यजन बाहर आ गए, उस भिनाय कोठी को खाली कर दिया गया। स्वामी जी का संपर्क परमपिता परमात्मा से हुआ, समाधि में बैठे। दोनों पिता पुत्रों की वार्तालाप प्रारंभ होती है, ईश्वर तेरी इच्छा पूर्ण हो, तूने अच्छी लीला की, जिस काम के लिए तूने मुझे धरती पर भेजा वो काम मैंने बहुत ईमानदारी के साथ में किया। अब तुम्हारी इच्छा है आप मुझे बुलाना चाहते हैं तो मैं आपके पास में आता हूं। तीन बार ओंकार का नाद करके ऋषि दयानंद ने जैसे अपने प्राणों को छोड़ दिया, जब प्राण शरीर को छोड़ करके आत्मा जब निकल गई इस नश्वर देह को छोड़ करके, जब तक कहते हैं शरीर नीचे गिर नहीं पाया था इतनी देर में तो गुरुदत्त ने आकर के बाहों में भर लिया स्वामी दयानंद को, और गुरुदत्त फूट फूट करके रोने लगे कि अहो, आज ये देवता, आज ये हीरा हमारे हाथ से चला गया। हम इनको पहचान नहीं पाए। ये जब दृश्य गुरुदत्त ने देखा तो गुरुदत्त वहाँ संकल्प लेते हैं कि गुरुदेव, आज मैंने अध्यात्म की शक्ति को देखा है। मैं अब तक नास्तिक था, मेरा ईश्वर पर विश्वास नहीं था, लेकिन आज मुझको लगा कि हाँ कोई ऐसी सुप्रीम पावर है जिसके कनेक्शन होने के बाद व्यक्ति सारे दुखों को दुखी नहीं समझता। इस स्थिति में मैंने आपको देखा और आप मुस्कुराते मुस्कुराते दुनिया से चले गए। ये कोई सामान्य बात नहीं थी। गुरुदत्त कहते हैं कि अब तुम्हारे मिशन को मैं पूरा करूँगा। संकल्प लेकर के गुरुदत्त आते हैं और इतिहासकारों ने लिखा है, इतना महान, इतना प्रतिभा संपन्न विद्यार्थी, स्टूडेंट, जिसकी लिखी पुस्तक आज भी एक्सपोर्ट यूनिवर्सिटी लंदन के अंदर पढ़ाई जाती है, द वैदिक टर्मिनोलॉजी उनकी पुस्तक है जो बाहर विदेशों में पढ़ाई जाती है। कहते हैं कि मैं आपके मिशन को पूरा करूँगा। गुरुदत्त ने एक चोगा सिलवाया, पाँच ने हमारे समाज के इधर लिखे, पाँच पीछे लिखे, और गुरुदत्त चौराहे चौराहे पर खड़ा होकर के उपदेश लोगों को करते हैं। लोग कहते हैं तुम पागल हो गए हो, कितने स्मार्ट बच्चे थे, क्या तुमने अपनी हुलिया बिगाड़ ली है ये, हैं, तुमको शर्म नहीं आती, कैसे रहते हो? गुरुदत्त कहते हैं हाँ, अब मैं वास्तव में पागल हो गया, अब मुझे पता चल गया कि जीवन की सच्चाई क्या है, यथार्थ क्या है। मैं निवेदन आप लोगों के बीच में कर रहा था, ये शक्ति किसकी थी? ऋषि दयानंद यही तो सत्यार्थ प्रकाश में लिखते हैं कि ईश्वर का भक्त पहाड़ के समान दुख को भी राई के समान समझता है। अब मैंने ऋषि के जीवन का आपको उदाहरण दिया, तो क्या वो दुखों से दुखी हुए? भगवान राम दुखी हुए? भगवान कृष्ण दुखी हुए? कहते हैं कि देखो, जब राम जी को यह आदेश किया गया कि कल राम का राज्याभिषेक होगा, तो उनको कोई प्रसन्नता नहीं चेहरे पर, और रात रात में मामला पलट गया। सुबह यह आदेश हो गया कि आपको तो वन में जाना है, तो तब भी चेहरे पर लेश मात्र शिकन नहीं। कहाँ चक्रवर्ती सम्राट का एक पद, एक गद्दी उनको मिलने वाली है, और कहाँ आज वो जंगल में जाने वाले हैं। लेकिन इतना भयानक दुख पर भी भगवान राम के चेहरे पर कोई शिकन नहीं है। ये योग की परम अवस्था में रहने वाले लोग थे, सामान्य लोग नहीं थे। वीर बंदा वैरागी को देखो, संभाजी को देखो, एक एक इंच मांस रोज काटा जाता है। इन विधर्मी लोग कितनी यातनाएँ दे रहे हैं, लेकिन वो प्रसन्न है, कोई दिक्कत वाली बात उनको है ही नहीं उनके जीवन में। ये शक्ति होती है अध्यात्म की। ऋषि भी यही कहते हैं कि आप भी अपने इस पावर को बढ़ाना चाहते हैं तो सुप्रीम पावर से कनेक्शन लेना पड़ेगा आपको। बिना सुप्रीम पावर के ये पावर आपके अंदर आने वाली नहीं है, ये पक्की बात है। इसलिए हमारे ऋषि महर्षि सारे के सारे उपासना में बैठते हैं, भगवान की भक्ति करते हैं। मैं आपसे भी यही कहना चाहता हूं कि आप भी जीवन में इन दुखों का खात्मा चाहते हो, दुखों से बचना चाहते हो, तो अपना मन बनाइए।
समय निकालिए, समय निर्धारित कीजिए, स्थान निर्धारित कीजिए। समय का और स्थान का बड़ा महत्व होता है। जैसे ही आपने समय निर्धारित किया कि मैं पाँच बजे उपासना में बैठने का मेरा समय है, अभी तो मन ही नहीं लगेगा। धीरे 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 आपके संस्कार परिपक्व होने लग जाएँगे, धीरे धीरे मन लगना शुरू होगा इसमें, है ना। उसके साथ साथ जीवन आपका पवित्र होना चाहिए। जब तक जीवन हमारा पवित्र नहीं होगा तब तक उपासना में मन नहीं लग सकता। ऋषि दयानंद कहते हैं ये उपासना योग दुष्ट हृदय को सिद्ध नहीं होता है। जब तक जीवन में कुटिलताएँ भरी हुई हैं, मलिनता भरी हुई है अंदर, तब तक बात नहीं बनने वाली है। गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं, निर्मल जन मन सोही मोहि पावा, मोहि छल छिद्र कपट नहीं भावा। जो लोग निर्मल मन के हो जाते हैं वो मुझे प्रिय हैं, ऐसा भगवान कहते हैं। जिसके जीवन में छल छिद्र ईर्ष्या द्वेष ये सब कुछ भरा पड़ा है, उसको भगवत तत्व के दर्शन नहीं होते। ध्यान देना, अपने आप को पवित्र बनाना पड़ेगा। भर्गः, ईश्वर सारे क्लेशों को भून देने वाला है और परमात्मा तभी मिलेगा जब आपके सारे क्लेश भून जाएँगे, समाप्त हो जाएँगे। कहते हैं जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, और प्रेम गली अति सांकरी तामे दो न समाही। जब अपने मन में अहंकार है, विषय वासना है, तब तक भगवान दूर है, और जब ये धीरे धीरे सारी चीज खत्म हो जाएँगी तब भगवत तत्व आपको मिलेगा, ऐसे मिलने वाला नहीं। लेकिन बस एक वही चीज है जिसको जानने के बाद दुनिया में कुछ जानना शेष बचता नहीं है, जो हम सब के लिए कंपलसरी है, और इतना कंपलसरी है कि बिना उसको जाने इस संसार की पहेली सुलझ नहीं सकती। एक बात कह करके वाणी को विराम दूँगा। हमारे गुरुजी दर्शन पढ़ा रहे थे हमको, उन्होंने एक दृष्टांत हमको दिया। कहते हैं भगवान का भजन क्यों जरूरी है। पुराने समय की बात, एक सेठ जी थे। सेठ जी के पास में संपत्ति। अब पुराने समय में ये कागज के टुकड़े की संपत्ति नहीं होती थी लोगों के पास में। संपत्ति क्या होती थी? गोधन, गजधन, वाजधन, है। बड़ा आदमी किसको माना जाता था? जिसके पास में दो लाख गाय हैं, एक लाख गाय भी बड़े आदमी है, है ना। तो सेठ जी के पास में ऊँट थे। सेठ जी ने सोचा कि भाई मेरे मरने के बाद में मेरी संपत्ति को लेकर के कहीं बच्चों में विवाद हो जाए तो क्या करना चाहिए? जीते जी हैं, बांटना नहीं, आप ये गड़बड़ मत कर देना। मेरे एक सज्जन कहने लगे कि स्वामी जी मेरा बेटा कहता है तू प्रॉपर्टी मेरे नाम कर, मुझे क्या करना चाहिए, मैं इनकी भूल करके भी मत कर देना। वो कहता है इसलिए मत करना, अगर ना कहता तो भले कर देता तो कोई बात नहीं, चल जाती। सेठ जी बड़े समझदार। सेठ जी ने कहा भैया नाम तो नहीं करना चाहिए, वसीयत लिख दी जाए पहले, वसीयत के बाद में मरने के बाद बंटवारा हो जाएगा। सेठ जी ने वसीयत लिखी। वसीयत लिख करके सेठ जी चले गए दुनिया से। अब सेठ जी का दाह कर्म आदि करने के बाद लोगों ने जब सेठ जी के कमरे को देखा तो सेठ जी की वसीयत मिल गई।
सेठ जी ने वसीयत भी बड़ी विचित्र लिखी थी। सेठ जी के पास में संपत्ति के रूप में तेईस ऊँट थे, तेईस। और सेठ जी कहते हैं, मेरे मरने के बाद मेरी संपत्ति को तीन भागों में बांटा जाए। और कैसे कैसे? मेरी आधी संपत्ति मेरे बेटे को दी जाए और जितनी बेटे को दी जाए उसकी आधी मेरी बेटी को दी जाए और जितना मेरी बेटी को दिया जाए उसका एक कम मेरे नौकर को दिया जाए। अब सब लोगों ने दिमाग लगाया, बोले भैया ये बंटवारा कैसे हो? बच्चों से पूछा कोई कमती बढ़ती लगेगा? बोले कमती बढ़ती नहीं, जितना बाबूजी लिख करके उतना चाहिए। अब करो बंटवारा। तेईस के आधे कितने हुए? है जी साढ़े ग्यारह, तो एक ऊँट कटेगा। अच्छा चलो साढ़े ग्यारह बेटा को दे दी और बेटा को जितना दे रहे हो उसका आधा बेटी को देना। अब साढ़े ग्यारह के आधे करो, कितने हो गए? क्यों जी, साढ़े ग्यारह के आधे कितने हुए? साढ़े छह। अच्छा ये तो और मामला पेचीदा हो गया, फिर काटम काट मचेगी। लोग बड़े परेशान, बोले भैया और बच्चे कोई कम लेने के लिए तैयार नहीं, ये तो ऊँटों की कुर्बान देनी पड़ेगी। लोग बड़े परेशान, बड़े बड़े गणितज्ञों को बुलाया, लेकिन सब फेल हो गए, कोई रास्ता निकल करके नहीं आया। महीना भर व्यतीत हो गया। कहते हैं संत जा रहे थे, लोगों ने कहा कि भाई इनके पास में कुछ समाधान होते हैं, ये समस्या को सुलझा सकते हैं। संत जा रहे तो उनके पास भी एक ऊँट था, वो सामान था उनके पास में, चतुर्मास के लिए गए थे, लौट रहे थे। तो लोगों ने कहा महाराज ऐसी ऐसी समस्या फंस गई है। बोले क्या समस्या? कि सेठ जी चले गए, वसीयत लिख के गए और बंटवारा नहीं हो पा रहा वसीयत के हिसाब से। संत ने कहा दिखाओ वसीयत क्या है। संत ने वसीयत पढ़ी और कहा फिर इसमें समस्या की कौन सी बात है, हम अभी बंटवारा कर देंगे, परेशान क्यों होते हो? लोगों ने कहा महाराज एक महीना हो गया, बड़े बड़े संभ्रांत लोगों को, क्षेत्र के बड़े बड़े लोग आगे, कोई वसीयत का बंटवारा नहीं कर पाया, आप कैसे कर दोगे? बोले मैं तो अभी करता हूं, बुलाओ बच्चों को। लोगों ने कहा फिर आज नहीं कल करना। इस वसीयत को देखने के लिए, बंटवारों को देखने के लिए बच्चे नहीं और भी आसपास के लोग भी बड़े उत्सुक हैं कि इस वसीयत का बंटवारा कैसे होगा। संत ने कहा ठीक है भाई कल करेंगे। कल सारे लोग उपस्थित हुए। संत ने कहा कि भाई चलो अब बंटवारा शुरू करते हैं। बच्चों से कहा कुछ कम कमती बढ़ती ले लोगे? बोले नहीं महाराज, बढ़ती की बात तो कर सकते हो लेकिन कम नहीं लेंगे। अगर कम लेने वाले होते तो एक महीना पहले ही बंटवारा हो जाता, आपकी प्रतीक्षा थोड़ी करते। संत ने कहा चलो कोई बात नहीं, अभी कम नहीं देंगे, ऐसा करो मैं तो बाबाजी आदमी हूं, मेरे ऊंट को भी तुम अपने में मिला लो। अब ऊंट कितने हो गए? चौबीस। बेटे को बुलाया, बेटा आजा। सेठ जी लिख के गए मेरी संपत्ति का आधा भाग बेटे को दिया जाए। चौबीस के आधे कितने हो गए? बारह ऊंट उसको थमा दिए, बोले भाई तू जा। अब बेटी को बुलाया, सेठ जी ने लिखा जितना मेरे बेटे को दिया जाए उसका आधा बेटी को। अब बारह बचे थे और बारह के आधे कितने हो गए? अब ऊंट कितने बचे?
छह बचे। बेटी और बेटा को तो सुलटा दिया। अब ऊँट बचते हैं छह। उसमें सेठ जी ने लिखा था, जितना बेटी को दिया जाए उसका एक कम नौकर को दिया जाए। अब नौकर को कितने ऊँट मिलेंगे? अब ऊँट कितने बचे? संत ने कहा, मेरा वाला मुझे वापस करो। संत ने अपना ऊँट भी वापस ले लिया और उनका बंटवारा भी कर दिया। तो गुरुजी कहते थे, देखो तेईस तत्व हैं, दर्शन को आप जब पढ़ते हैं तो तेईस प्राकृतिक तत्व हैं, है ना? और जब तक इन तेईस तत्वों में हम परमात्मा जो चौबीसवां तत्व है उसको नहीं जोड़ लेते, तब तक संसार की पहेली सुलझने वाली नहीं है। इसलिए हमारे ऋषि महर्षि कोई बेवकूफ नहीं थे, <clears throat> ये बड़े समझदार लोग थे, है ना? इसलिए ईश्वर भक्ति पर विशेष बल उन्होंने दिया है। तो आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन अच्छा बने, आपके जीवन में खुशहाली आए, आप अपने कष्टों से दुखों से बच जाएँ, तो रास्ता केवल एक है, आप अपने स्वरूप की तरफ जाइए। परमात्मा तो बहुत दूर की बात है, पहले हम अपने आप को जान जाएँ, है ना? आत्मा और परमात्मा, पहले आत्म तत्व को जान लो, इसकी मैं फिर कभी चर्चा करूँगा, इतना समय मेरे पास में नहीं है। अपने आप को जानो हम क्या चीज है। आत्म जो तत्व है वो नित्य शुद्ध मुक्त स्वभाव उसको बताया गया शास्त्रों के अंदर। वो शुद्ध पवित्र है, वो ना कभी दुखी होता है ना कभी सुखी होता है। ध्यान देना, यही चीज तो है, जब ईश्वर की भक्ति में व्यक्ति जुड़ता है, जब समाधि में पहुँचता है तो अपने को चित्त से अलग कर लेता है आत्मा। ये सुख दुख किसको होते हैं? किसको होते हैं बोलो? आत्मा को होते हैं, शरीर को होते हैं? अच्छा, शरीर को यदि दुख होता होगा तो जब आदमी मर जाता है तो उसको अग्नि में जलाते हैं, तो बड़ा तड़पता होगा ये तो। क्यों जी? उसको दुख होता है? फिर किसको होता है? आत्मा को होता है। आत्मा को नहीं होता। आत्मा एक रस है। ये जो बीच का झमेला है ना, ये चित्त का, जिसको आप कहते हैं सूक्ष्म शरीर, ये गड़बड़ कर रहा है। इसलिए उपासना किसके लिए? आत्मा के लिए उपासना नहीं है। योग किसके लिए? योग चित्त वृत्ति निरोधा। योग चित्त के लिए है, आत्मा के लिए नहीं है। ये चित्त का झमेला खत्म हुआ, आप आत्मस्थ हो गए, अपने स्वरूप को प्राप्त हो गए, आप आनंद की अवस्था में चले गए, सारे झंझटों से मुक्ति आपको मिल गई। ये बड़ा गहन विषय है, इस पर फिर कभी चर्चा करेंगे। अब समय पूरा होता है। आपके मन में यदि शंका है तो मैं यहीं पर रहता हूँ, आपके बीच में रहूँगा, आप आकर के वहाँ शंका समाधान मेरे से कर सकते हैं। ये थोड़ी सी बात मैंने बताई। एक बात और समझ लो, चलते चलते सूत्र मैं आपको देता हूँ, आपके मन में बहुत सारे प्रश्न भी पैदा हो सकते हैं और होने भी चाहिए। न्याय दर्शन का सूत्र है, इच्छा द्वेष प्रयत्न सुख दुख जानानी आत्मनो लिंगम। कहते हैं आत्मा के ये लिंग है। ये आत्मा के लिंग का मतलब क्या होता है?
आत्मा का लक्षण नहीं है। ये आत्मा को लक्षित करते हैं, आत्मा के अंदर नहीं है। जहाँ जहाँ ऐसे लक्षण आपको दिखाई दें तो समझ लेना वहाँ वहाँ आत्मा है। आत्मा में नहीं है ये चीज़ें, आत्मा इनसे परे है। ईंट के अंदर ये चीज़ आपको दिखाई नहीं देंगी, इसका मतलब वो जड़ है, उसमें आत्मा नहीं है। जहाँ जहाँ इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, सुख, दुख, जान, ये सब कुछ नज़र आए तो समझ लेना यहाँ पर आत्मा है, लेकिन आत्मा ये नहीं है, ये समझने की बात है। आत्मा क्या है? चिति शक्ति अपरिणामनी अप्रतिसंक्रमा दर्शित विषय शुद्धा अनंता च। आत्मा अपरिणामी है, अप्रतिसंक्रमा है, दर्शित विषय शुद्ध और अनंत है। इसकी व्याख्या फिर कभी करेंगे, अब समय इजाज़त नहीं देता। आप लोगों ने बात को सुना, आपके मन में कोई शंका हो तो आप बाद में शंका समाधान करें। आप सभी का धन्यवाद, सबको सादर प्रणाम। ओम शम।